बंदो नमस्कार शुप्रवाद कैसे हैं बताईए हमेशा करता आज आपके सामने में उपस्तित हूँ आज मैं आपको एक स्टोरी बताना चाहता हूँ यह से एक स्टोरी नहीं है एक हकीकत भी है एक लड़की एक महात्मा के सामने गये और उनको पूछे जो महात्मा जी मुझे बताईए छमा कैसे किया जाता है महात्मा जी ने उनको बताए जो छमा करने का मतलब आप मान रहे हैं वो दोशी है वो इनसान जो भी कर्म किया होगा अगर आप उसको मान लेते हैं तो वो दोशी नहीं रहता है अगर दोशी अगर ना हो तो उसको समा करने का कोई कारण नहीं रहता है तो हर इनसान का कर्तब हर इनसान पालन कर रहा है वो इनसान जो ठीक समझ रहा है वो ही कर रहा है हाले कि जो कर रहा है वो किसी के लिए गलत हो या किसी के लिए सही हो लेकिन अगर आप उसको माल लेते हैं तो वो दोशी नहीं होता और अगर दोशी नहीं होता है तो फिर उसको छमा करने का कोई कारां भी नहीं होता इसको समझे इसको जानिए इसको इसका गहराई तक पहुँचिए और नवाट